राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। अभी शाम का टाइम हो रहा है और मैं शाम का खाना बना ही रही थी तो मुझे याद आया कल मुझे एक ख़ास रेसिपी बनानी है अपने बच्चों की पसंद की। बच्चों की पसंद की क्या, सभी की पसंद की। मैं बनाऊंगी चने की चाट और चाट खाना सभी को बहुत ज़्यादा पसंद होता है और इस तरीके की जैसे मटर है, चने हैं, छोले हैं, ये बिना तड़के वाली चाट बनती है तो सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। भाई मुझे बहुत पसंद आती है। यहाँ पर मैंने चने ले लिए हैं, इसको एक बड़े से बर्तन में डाल दिया है, अच्छे से धो के लेके आ गई हूँ। हल्का सा सोडा लगा दिया है, खूब सारा पानी भर के रात भर के लिए फूलने के लिए छोड़ दिया है। सुबह हो चुकी है, मैं यहाँ पर बना रही थी अब सुबह का नाश्ता। तो वैसे मुझे इमली रात में भिगो के रखनी थी, बट मुझे ना याद नहीं रही भिगोनी। मैंने सोचा कोई नहीं, अभी दो तीन घंटे का टाइम है, मुझे इमली फूल जाएगी। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी इमली ले ली है, इसमें हल्का सा गर्म करके पानी डाल दिया है और इसको भी दो तीन घंटे के लिए साइड में छोड़ दिया है। उधर हमारे चने फूल के तैयार हो चुके हैं। करीब टाइम हो चला है दस बजेगा, ठीक है ना। तो चलिए सबसे पहले हम चने उबाल लेते हैं। बच्चों के एग्ज़ाम्स चल रहे हैं ना, तो साढ़े ग्यारह बजे करीब बच्चे स्कूल से आ जाएंगे। तो मैं सोच रही हूँ जब तक मैं इसको तैयार कर देती हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैं कुकर लेके आ गई हूँ और मैंने आ, पानी के साथ ही ये चने यहाँ पे डाल दिए हैं और इसमें एक छोटा चम्मच के जितना नमक डाल दिया है। नमक ज़रूर से डालना है, नहीं तो चने ना फीके फीके लगेंगे चाट में। कुकर में डाल के इसको साइड में छोड़ दिया है। यहाँ पर ये मैंने छोटे से साइज़ के चार पांच आलू ले लिए हैं। चनों के अंदर इसलिए नहीं उबाली क्योंकि चनों में ज़्यादा सीटी आएगी और आलू एक सीटी में उबल के तैयार हो जाएंगे तो ये फट जाएंगे। इसको मैंने एक पैन में डाल दिया है अच्छे से धो के और इनको मैं खुले में बनाऊंगी। मतलब आलू मुझे यहाँ पे फटे हुए नहीं चाहिए, बस केवल यहाँ पर अच्छे से उबले हुए होने चाहिए। कुकर में चार से पाँच सीटी लगा लेते हैं। एक साइड आलू उबल रहे हैं, एक साइड फटाफट से कुकर में सीटी लग रही है। इमली का हाल देख लेते हैं। दो से ढाई घंटे का टाइम लगा है। इमली हमारे अच्छे से फूल के तैयार हो चुकी है। पहले इसको हाथों से अच्छे से मैश कर देंगे, इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि ये जो मैं एक सिरप सा बना रही हूँ ना, घोल बना रही हूँ, मतलब ये पतला नहीं होना चाहिए। इसको एक मोटी जाली वाली छलनी में डाल के अच्छे से दबा दबा के इसका सारा पानी निकाल लेंगे। पानी ना थोड़ा सा गाढ़ा ही होना चाहिए, देखिए कुछ इस तरीके का। चलिए आधे से ज़्यादा तैयारी मेरी हो चुकी है। उधर कुकर में सीटी पे सीटी आती जा रही है, तो उधर छोले भी उबल चुके हैं, आलू अच्छे से उबाल चुके थे। चलिए मैं इनको मतलब छील लेती हूँ। बीच में आ गया घर से फ़ोन मम्मी का, और जब मैं काम करती हूँ मुझे टाइम तो होता नहीं है, काम का तो देखिए ऐसा ही रहता है। तो मैं क्या करती हूँ, फ़ोन को स्टैंड में लगा लेती हूँ ट्राईपॉड में, और स्पीकर ऑन कर लेती हूँ, अपना काम भी करती रहती हूँ और मम्मी से बात भी करती रहती हूँ, क्योंकि प्योर टाइम बिल्कुल भी मिलता नहीं है। अगर सेपरेट टाइम सोच के ऐसा मतलब सोचे ना कि मम्मी से या किसी से बात कर लेंगे तो बात बनती नहीं है। इसी तरीके से एडजस्ट करना पड़ता है। काम करते करते ट्राईपॉड में फ़ोन लगा लेती हूँ और बात करती रहती हूँ। अभी मेरे हस्बैंड बात कर रहे हैं सामने खड़े हुए।
ठीक है ना? यहाँ पर चने अच्छे से उबल चुके थे, चार पाँच सीटी लगाने के बाद पूरा प्रेशर मैंने ख़त्म होने दिया था, चनों को निकाल लिया है और इधर आलू को हल्का सा ठंडा करने के बाद आलू को भी छील लिया है। चलिए, अब मेरे हस्बैंड चले गए हैं मेरे बच्चों को लेने, करीब ग्यारह बजे का टाइम हो चुका है और बस स्कूल से वो आने ही वाले हैं। जस्ट आधा घंटा लग जाएगा या फिर पैंतीस चालीस मिनट लग जाएगी जब तक मैं चाट को अच्छे से तैयार कर लूँगी, रेसिपी को कंप्लीट भी कर लूँगी। आलू को हमें बहुत बारीक बारीक काटना होता है, इनको मैश नहीं करना है, बारीक बारीक काट लेना है। वैसे तो मार्केट में हरा धनिया डालते नहीं है, बट मैंने हल्का सा हरा धनिया डाल दिया है। ऊपर गमले में बहुत फ्रेश पेड़ मैंने देखा तो मैं काट के लेके आ गई, दो तीन डंडिया सी थी बस, तो ठीक है वो काट लिया है। टेस्ट के हिसाब से मैंने यहाँ पर दो तीन हरी मिर्च काट लिया है, तो इनको तो मैं कम तीखा बनाऊँगी, बट जब अपने लिए बनाऊँगी तो उसमें थोड़ी सी हरी मिर्च काट के डाल लूँगी। मुझे तीखी चाट ज़्यादा पसंद है। हल्का सा मैंने यहाँ पर अदरक भी काट लिया है, छील के बहुत बारीक बारीक चंक्स काटे हैं। दो मैंने यहाँ पर ये नींबू ले लिए हैं, तो इतनी चाट में दो नींबू काफ़ी हो जाएँगे, ठीक है ना। हल्की सी खट्टी ही ज़्यादा अच्छी लगती है। अब ये जो चने हैं मुझे कुछ ज़्यादा से नज़र आ रहे थे, हालांकि ये मैंने बाद में ना मिला लिए थे एक जगह, अभी मुझे ये ज़्यादा नज़र आ रहे थे तो मैंने थोड़े से निकाल लिए हैं। मैंने सोचा चलिए इनकी सब्ज़ी बना लूँगी, ठीक है ना। और ये काटे हुए आलू भी इन चनों के अंदर ही डाल देते हैं। अच्छे से इनको हमें मिक्स करना है, तो उससे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, मसाले डालेंगे। मैं यहाँ पे लेके आ गई हूँ एम डी एच का चाट मसाला। इस मसाले का रिजल्ट बहुत अच्छा है और मेरे घर में कुछ चीज़ें ना ब्रांडेड ही आती है, मतलब ऑटोमेटिक ही दुकान वाला ब्रांडेड चीज़ें ही दे देता है। ये मेरी पर्सनल चॉइस है। जैसे मिर्च वगैरह है, हींग वगैरह है और कुछ मसाले वगैरह है, तो मैं ये एम डी एच के ही लाना ज़्यादा पसंद करती हूँ। उसके बाद इसमें हल्का सा खट्टापन देने के लिए दो छोटा चम्मच के जितना मैंने यहाँ पर आमचूर पाउडर डाल दिया है। एक से डेढ़ चम्मच के जितना मैंने यहाँ पर चाट मसाला डाला था। थोड़ा सा हींग भी डाल दिया है और इसमें डाल दिया हल्की सी बस कसूरी मेथी, ज़्यादा नहीं डालनी है, बस दो चुटकी के जितनी कसूरी मेथी डाल देनी है। फिर अपनी मसाला दानी उठा लेनी है, उसमें से थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा वाइट नमक, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर, मतलब चाट में तो ये सब कुछ जाता ही है ना, मतलब ये डाल देना है आप में से। मतलब अगर किसी के पास कुछ मसाले ना हो ना तो आप उसको छोड़ भी सकते हैं। यहाँ पर टेस्ट आएगा इमली के पानी से और नींबू से। यहाँ पर ये मैंने दो नींबू दो नींबू नहीं मतलब एक नींबू पूरा निचोड़ लिया है। मुझे ज़रूरत लगेगी तो मैं बाद में निचोड़ लूँगी, नहीं तो मैंने उनको सर्व करने के लिए रख लिया है। उसके बाद यहाँ पर जो इमली का पानी बनाया था इसको एक बार से घोल लेते हैं और इसको अच्छे से घोलते हुए चार से पाँच चम्मच के जितना पानी यहाँ पे डाल देते हैं। ये जो इमली का खट्टा पानी है ये भी अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा, पहले खा के देख लीजिएगा। अगर आपको ऐसा लगे इसमें थोड़ा सा और जाएगा तो आप थोड़ा सा डाल सकते हैं।
देखिए, हमारे यहाँ पर तो चाट का टेक्सचर कुछ इस तरीके से मिलता है। मैंने यहाँ पर दो चम्मच के जितना इमली का पानी और डाल लिया था। कहने का मतलब ये है आ, जो हमारी एक टेबल स्पून होती है ना तो इसको मैंने पाँच से छः चम्मच के जितना डाला है। बिल्कुल मार्केट के जैसा सर्व करने के लिए मैंने यहाँ पर ये डोने मंगा लिए थे क्योंकि मार्केट में ना इसी तरीके की चाट मिलती है किसी ठेली पे या फिर कहीं भी खड़े होके खाओ। हमारे यहाँ पे ये चाट बहुत ही ज़्यादा मशहूर है और मेरे बेटे को यानी हम सभी को ये बहुत ज़्यादा पसंद है। चलिए इसको हल्का सा गार्निश करके सर्व करते हैं। बस थोड़ी सी मैंने यहाँ पर ये हरी मिर्च डाल दी है, हल्का सा हरा धनिया डाल दिया है, थोड़ा सा स्लाइस मैंने यहाँ पर नींबू का लगा दिया है, ठीक है ना। तो ये तो मैंने अपने बेटे के यानी बच्चों के लिए बनाई है, इसमें मैं ज़्यादा मिर्च मसाले नहीं डालूँगी क्योंकि अगर उनका मुँह जलेगा तो उनको चाट खाने में मज़ा नहीं आएगा। ये दो पत्ते मैंने अपने बच्चों के लिए लगा लिए हैं, बाकी मैंने अपने लिए इसमें थोड़ी सी हरी मिर्च काट के डाल ली थी, थोड़ी सी लाल मिर्च भी डाल ली थी, तीखी ज़्यादा अच्छी लगती है। बच्चे स्कूल से आ चुके थे और यहाँ पर बेटे को देखिए मैं अपनी रेसिपी कंप्लीट कर रही थी कैमरे के सामने खड़ी होके, और जो बाकी की चाट उस बाउल में बची थी ना, मेरे बेटे ने वो आके भोग लगा के खाना शुरू कर दी। ये चाट इन्होंने अपने कान्हा जी को भी खिलाई है, यानी लड्डू गोपाल जी को। और बस अब मैंने क्या किया, जो कुछ चाट बच रही थी और अपनी भी चाट इसमें मिला ली है, हल्की सी इसको Spicey कर लिया और सभी को मैंने सर्व करके देना शुरू कर दिया है। तो सभी बहुत मन लगा के खा रहे हैं और मैं इनसे पूछ रही थी खाने में कैसी लग रही है। वास्तव में खाने में ना ये इतनी ज़्यादा टेस्टी लग रही थी, जो मेरा बेटा है ना वो तीखी चाट भी खा गया, मतलब उसने तीन से चार पत्ते करीब खा लिए होंगे अकेले नहीं। और अगर हम बात करें ना मार्केट की, तो इतनी सी चाट मार्केट में कम से कम हमें दो सौ रुपये की पड़ जाएगी, क्योंकि बीस रुपये से कम पत्ता देते नहीं है। और जो लगभग में दस रुपये का पत्ता आता है ना, बहुत ही क्वांटिटी में कम भी आता है, मतलब पेट क्या भरेगा, मन ही नहीं भरता है उसको खाने से, है कि नहीं। तो चलिए दोस्तों, अब मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रेसिपी में। इस चाट की रेसिपी को अपने घर में ना ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, मुझे यकीन है सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, आपको भी पसंद आएगी।